Welcome back everyone, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में, उमीद करते हैं आप बहुत बढ़िया होंगे, आज ही वीडियो में हम आपके लिए आज एक DIY फेस मास्क रेडी करवाने वाले हैं, जो रहने वाला है बिल्कुल परफेक्ट फॉर एवरिवन, पर उससे पहले ये बताओ आप स मास्क बना है, स्पेशली आपके लिए, ये मास्क लिटरली हर समस्या का समाधान है, अगर आपके फेस पे रिंकल्स हो रहे हैं, फाइन लाइन हो रहे हैं, डाक स्पॉर्ट हो रहे हैं, पिग्मेंटेशन हो रहे हैं, स्किन लूज हो रही है, या फिर फेस से कहीं ग्लो खो कम कर देती है जिससे वह यूथ फुल वाला ग्लो कहीं खोसा जाता है तो जो यह वाला मास्क है यह मेक शौर करेगा आपकी स्किन में कॉलेजन को बूस्ट करें और वह यूथ फुल वाला ग्लो आपका प्रिजर्व करकर रखें अब सवाल आता है क्या यह एंटी एजिंग मा खुद reflect करेगी आपकी जो भी desire है आपको चाहिए glass skin, आपको चाहिए hydrated skin, आपको चाहिए smooth skin, यह literally हर समस्या आपकी दूर करने वाला है तो बिना सुचे वीडियो को देखना पूरा end तक हम आपके लिए ready करवाने वाले हैं एसा मास्क जो होगा loaded with vitamin C और आपकी skin में collagen boost करने ह ही चाहिए और आपको डिफरेंस दिखेगा आपकी स्किन में तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो आपको बताते हैं हाउ तो प्रिपेर दा बेस्ट वाइटमिन सी कोलेजन बूस्टिंग फेस मास्क आट हो अरे आज के मास्क के लिए आपको मामूली चार इंग्रीट्स की ज़रूरत पढ़ने वाली है पहले जान लेते हैं इंग्रीटिंट थोड़े उनके फायदे जानते हैं फिर आगे बढ़ेंगे रेमेडी की तरफ इंग्रीटिंट नमबर वान राइस फ्लॉर बोले तो चावल का आटा ये एक बहुत बढ़िया ब्यूटी सीक्रेट है जापनी स्विमिन सालों से यूज करती आ रहे है चाहे बात हो राइस वाटर की या हो राइस फ्लॉर की वो बहुत अमेजिंग रहता है आपकी स्किन क रणने की राइस फ्लॉर से बढ़िया ब्यूटी इंग्रिजिंट नहीं है राइस फ्लॉर की पता सबसे खास बात क्या होती है उसके अंदर होती है माइल्ड स्क्रब बीट जो आपके ब्लाक है और वाइट को भी हटा देती है अगर आप एक यूथफुल वाला गलो अपन करेगा डाक स्पोर्ट और पिग्मेंटेशन पर और मेक्शॉर करेगा आपको मिले स्मूध स्किन और शाइनियर स्कें ग्रीडियंट नमबर टू वीट फ्लॉर या फिर कहें आटा एक रिच सोर्स ऑफ फाइबर तो होता ही जिससे बहुत बढ़िया रोटी बनती है और अगर आपकी स्किन ओईली है तो यह सारा एक्स्ट ओईल आपके फेस से खीज लेता है अगर एक असान सा मास्क रेडी करना चाहते हो ना घर पे मैं सिरफ दो इंग्रीडिंट्स आपको बताता हूं आपने सिरफ लेना है आटा उसके दो चमच और उसमें डालना है दो अग्लोव देने वाला और साथ आपके फेस से प्रॉपर्ली टैनिंग अटा देगा पर हमारे आज के मास्क में एड करने वाला है ओईल फ्री टेक्ट्चर ताकि आपके फेस से एक्स्ट्रा ओईल हट जाए और एक्स्ट्रा शाइन आए आपके फेस पर ग्रेडिंट नंब सपाद जब्रदर दंग से फायदा देगा आपकी स्किन को इसके अलाववा कॉल्लीजन बूस्ट करता है आपकी स्किन में जिससे होता क्या है जो आपकी स्किन की plumpiness है न वह बनी रहती मेलनीन प्रड़क्शन जब बढ़ जाती है ना जो sun की rays आपकी contact में आती है skin के वो reason होता है dark spot और pigmentation का सबसे बड़ा यह make sure करता है melanin production आपकी skin में कम करता है जिसे dark spot और pigmentation आपकी skin में properly fade हो जाते है इसके अलावा acne के निशान हो गए कोई भी आपकी skin में infection हो गया हानी में होते हैं बहुत से healing properties जो आपकी skin को softer, brighter और younger बनाती है साथ में जबरदस nourishment देती है आपके face पे आपकी skin को instantly ही एक tightening effect फील होगा जैसे ही आप honey लगाते हो और आपकी skin को firming effect देती है साथ में mild exfoliator तो ही जो आपके blackheads और whiteheads को clear करनेया काम करती है honey make sure करती है आपकी skin tone properly even हो आपके face पे जबरदस वाला glow आई यही वज़ा है जो आजकाल major brands honey को अपने ingredients में add कर रहे है because honey लोग बहुत ज़ादा पसंद कर रहे है honey सिरफ एक sweetener नहीं है जो आपके taste buds को बहुत पसंद आती है आपके skin के लिए भी किसी magic से कम नहीं है अगर आपको sunburn हो गया ना आप अगर वहाँ honey लगाते हो वो sunburn से भी आपके skin को relax करनेया काम करेगी और आपके skin calm down हो जाएगी और जबरदस वाला glow तो आपको मिलने ही वाला है आप आज की remedy के सारे magical ingredients जान चुकी हो अलग-अलग ढंग से कैसे use करना उनको मैंने वो भी आपको बता दिया अब आप सोचो जब ये चारों मिलेंगे तो क्या next level का DIY vitamin C collagen mask ready होने वाला है जो आप कि skin को next level का glow देगा पहले जानते है remedy कैसे आपने ready करने है एक आप ले लो glass bowl उसमें आपने डालना है एक चमच rice floor, एक चमच wheat floor इन दोनों को properly mix कर लो फिर आपने उसमें add करना है एक चमच honey properly उनको कोशिश करो जितना भी mix होता है उतना mix हो जाए फिर आपने add करना है एक से दो चमच beetroot का juice और properly उनको mix करके एक lump free paste बना लो यही है हमारी आज की magical remedy इसको पूरे face पे पूरे neck पे या फिर body पे कहीं भी आप apply कर सकतो जहां आपको extra glow और extra shine की जरूरत है यह वाला mask आपने 20 से 25 मिनट के लिए leave on करना है अपनी skin में जैसे सूखने लग जाए इसको massage करके wash off कर दो आप इस mask को अराम से हफते में दो बार use कर सकतो for best results और आपकी skin पे next level वाली shine add करने वाली है पहले यूज में आपको एक tighter और younger skin feel होगी within two weeks आप सिरफ चार बार इसको use करकर तो देखो एक 14 days challenge की तरह भी आप ले सकतो 14 दिन में आपको आपकी skin में बहुत जबर्दस चेंज देखेगा और आपकी skin अलगी डंग से glow भी करेगी और hydrated भी दिका होगा मुझे बताने हैं कि आपको वीडियो पसंद आई है और अपनी तरफ से आप हमें प्यार दिखा रहे हो और यह बहुत जरूरी है अगर हमारे चैनल को ग्रो करना है हमारी फैमिली को ग्रो करना है अब आप सोचो आपको कितना अच्छा लगा है यह सोचके कि आ और आज हमारा चैनल यहां से यहां पहुचा है और वो सिरफ और सिरफ आपके प्यार के साथ ही पहुचेगा तो बिल्कुल भी देरी ना करो वीडियो को शेयर जरूर किया करो अपने फ्रेंज के साथ यह बहुत हेलफूल रहता है हमारे लिए तब तक हम आपसे मिलेंगे बहुत जल्दी अगली वीडियो में अंटिल नेक्स चाइम दिस इस यह होस्त रोज सच्छ देवा गुड़ाइब